Hi students, welcome to GATE Adda247. कैसे हैं आप लोग? मस्त हो गए है ना? तो भाई देखो, आप पीछे देख रहे होंगे क्या है लिखा हुआ, बिलीव इन योरसेल्फ। भाई देखो, लास्ट टाइम है ये gate के पेपर से अगर आप देखें तो 5 तारीख को पेपर है, ठीक है, आज 3 तारीख है, है ना। <coughs> इसमें जो सबसे ज़्यादा काम आएगा आपके लिए, है ना, वो सबसे ज़्यादा काम आएगा आपको अपने ऊपर जो कॉन्फिडेंस है वो, ठीक है। अब इसमें क्या है कि कॉन्फिडेंस आपको अपने ऊपर कैसे आएगा, तो जब आप अपने ऊपर बिलीव करेंगे, है ना, आप बहुत मेहनत कर चुके पूरे साल, है ना, आप बहुत अच्छा क्वेश्चन कर चुके, है ना, बहुत सारे बच्चों से हम मिल, मतलब जो है ना ऑनलाइन ही मिल भी चुके हैं, ठीक है। तो बेसिकली इतना तो हमको समझ में आ चुका है कि आप लोग अच्छा करने वाले हैं, है कि नहीं। और अब ये बात रहती है यहाँ पे कि सर इसमें tricks क्या होना चाहिए जिससे कि मेरा सिलेक्शन अच्छा हो सके, जिसमें, अ, जिससे हम लोग क्वेश्चन ज़्यादा से ज़्यादा कर सके, तो इसमें tricks क्या होना चाहिए सर, है कि नहीं। सबसे पहला जो चीज़ मन में आता है कि सर हम लोग को पेपर को कैसे अटेम्प्ट करना है, हम लोगों को जो है ना सर, अ, किस तरीके से, क्या gate से कोई बेनिफिट है, है ना, मतलब इन सब टाइप का मन, मतलब 50 तरीके का चीज़ आपके मन में अभी चल रहा होगा, ठीक है, कि सर इतना मेहनत की अगर नहीं होगा तो क्या होगा, पहली बात। दूसरी बात कि सर gate तो इतना मेहनत करे लेकिन इससे होगा क्या, दूसरी बात। तीसरी बात कि सर अगर क्वेश्चन मेरे से सॉल्व नहीं होगा एग्जाम में तो हम क्या करेंगे। चौथी बात कि सर शुरुआत का 3-4 क्वेश्चन हम देख रहे हैं और फिर नहीं हो, अगर 3-4 क्वेश्चन नहीं हुआ तो कॉन्फिडेंस तो ऐसे भी जीरो हो जाएगा, है ना, तो फिर क्या करेंगे हम लोग। पांचवी बात कि सर टेस्ट सीरीज में बहुत अच्छा स्कोर नहीं आ पाता है, है ना, तो हम आपको हर चीज़ बताते हैं, है ना। तो सबसे पहला जो चीज़ अभी हम आपको बताने जा रहे हैं वो ये है कि अगर आप gate की तैयारी किए होंगे तो आपको क्या फ़ायदा मिलेगा, ठीक है। अगर आप gate की तैयारी किए होंगे तो आपको क्या फ़ायदा मिलेगा, ठीक है। देखो क्या है, आप gate करिए, ठीक है, gate से आपको सबसे पहले तो पीएसयू मिलेगा, ठीक है, पीएसयूज मिलेगा, ठीक है। तो इसमें आपको होता है कि बहुत सारा डायरेक्ट यहाँ पे रिक्रूटमेंट होता है थ्रू gate, ये आपको पता है। फिर उसके बाद आईईएस, अगर gate की तैयारी कर लिए ना आप, तो लगभग आईईएस से सिलेबस इसका मैचिंग होता है eighty, eighty five percent, ninety percent भी बोल सकते हैं ना। तो gate की अगर तैयारी किए होंगे तो ये वेस्ट नहीं जाएगा, है ना। gate जस्ट एक एग्जाम है, आपको पता है ये चीज़। और अगर gate की आप तैयारी कर लिए तो देखो भाई ये कंपटीशन है, तो ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है कि आप फर्स्ट अटेम्प्ट में ही टॉप कर गए, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है क्योंकि ये कंपटीशन है, ठीक है। लेकिन ये ज़रूर है कि अगर आप gate की तैयारी कर चुके होंगे ना तो ये यहाँ से आईईएस भी आपके बहुत करीब रहेगा। फिर उसके बाद आप देखेंगे तो BARC, ISRO, DRDO, scientist post, scientist वाला जो पोस्ट होता है वो भी बहुत करीब रहेगा आपके, है ना। फिर उसके बाद स्टेट इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड, एक तो या तो बहुत gate के ही थ्रू होता है या फिर कुछ स्टेट इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड अलग से भी पेपर लेता है, जैसे राजस्थान इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड, है ना। तो अगर gate की आप तैयारी कर लिए तो आपके लिए मतलब बहुत तरीके का रास्ता खुल गया, है ना। तो gate में अगर नहीं होता है तो अपने पास ये सब ऑप्शन तो है भाई, ये सब ऑप्शन तो है। तो gate की तैयारी अगर आप किए हैं तो ये वेस्ट नहीं जाएगा, ये हम आपको गारंटी के साथ बता रहे हैं।
ठीक है। तो पहला चीज तो डाउट आपका क्लियर हुआ। दूसरा जो डाउट होता है इसमें कि सर टेस्ट सीरीज में ऐसा है ना कि सर टेस्ट सीरीज में मेरा 30 नंबर आता है सर, या टेस्ट सीरीज में मेरा 40 नंबर आ रहा है कि नहीं, टेस्ट सीरीज में मेरा 40 मार्क्स आ रहा है। तो हम एक चीज तुमको बता दें, ये आ, मेरा एक्सपीरियंस ही बोल लो, है ना, बहुत सारे बच्चों से हम बात किए, बहुत दिन से हम पढ़ा रहे हैं, तो ऑब्वियस सी बात है बहुत लोगों से हम बात किए होंगे, है कि नहीं। तो मेरा एक्सपीरियंस ही बोल लीजिए आप कि जितना टेस्ट सीरीज में नंबर आता है ना मैक्सिमम, अगर नॉर्मली ऑन एन एवरेज अगर हम देखें तो जो gate के पेपर में देखेंगे आप तो इससे करीब करीब आपको फोर्टी परसेंट थर्टी परसेंट जो है ना एक्स्ट्रा, मतलब ज़्यादा मार्क्स आएगा gate के पेपर में। समझ लो मेरी बात, इससे thirty percent forty percent extra marks आएगा। मतलब कहने का मतलब अगर मान लो चालीस नंबर आ रहा है ना तो gate में छप्पन नंबर आ सकता है, है कि नहीं, gate में साठ नंबर आ सकता है, gate में आपका पचपन नंबर आ सकता है, है कि नहीं। तो ऐसा होता है कि नहीं, क्योंकि टेस्ट सीरीज में जो रहता है क्वेश्चन तो वो जानबूझ के थोड़ा सा टफ भी बनाया जाता है ताकि आप लोगों की तैयारी उस लेवल तक पहुंच जाए, है कि नहीं। आप समझ रहे हो मेरी बात, है ना। कैलकुलेटर का यूज आप अच्छे से कर सकें, तो बेसिकली टेस्ट सीरीज का ये मतलब होता है, ठीक है। और टेस्ट सीरीज का भी रैंक प्रेडिक्टर नहीं होता है ना, टेस्ट सीरीज कभी भी रैंक प्रेडिक्टर नहीं होता, आप इस चीज को माइंड में रखिएगा, है ना। Test series is not a rank predictor, है ना। टेस्ट सीरीज क्या होता है, टेस्ट सीरीज आपको जो है ना, आपको जो रेक्टिफिकेशन का एक सबसे अच्छा जो है ना साधन होता है ना। जैसे जिस टॉपिक से क्वेश्चन नहीं सॉल्व हो रहा है उस टॉपिक से आप जो है ना जाके एक बार आप जहाँ पे अगर मान लो नहीं सॉल्व हो रहा है ना तो उस टॉपिक से रिलेटेड टीचर से आप पूछ लीजिए, या जो नोट्स है वो एक बार आप रिवाइज कर लीजिए, है ना। तो ये सब चीज़ होता है, समझ लो आप मेरी बात। तो टेस्ट सीरीज में अगर कम मार्क्स भी आ रहा है तो उससे टेंशन नहीं लेना है, आप gate में अच्छा करेंगे, ये हम आपको गारंटी के साथ दे रहे हैं। जैसे एक एक लड़के का एग्जांपल हम इसमें दे रहे हैं, बीकानेर का एक स्टूडेंट था आयुष, है ना, शायद अगर वो देखेगा तो आपको कमेंट करेगा, बताएगा वो आपको कमेंट में ही, ठीक है। आयुष, उसका टेस्ट सीरीज में कभी भी तीस नंबर मतलब पच्चीस नंबर छब्बीस नंबर से ज़्यादा कभी नहीं आया है ना, और अभी मिनिस्ट्री ऑफ पावर में है वो, है कि नहीं, आप समझ रहे हो मेरी बात। तो बेसिकली कभी ये इसको आप टेस्ट सीरीज को आप इसको फाइनल रिजल्ट नहीं लीजिएगा, दूसरा ट्रिक है ये बेसिकली, ठीक है। अब अगर आप जाएंगे कि आप बोलेंगे कि सर gate के पेपर में हम लोग को कैसे अटेम्प्ट करना है ना, gate का पेपर हम लोग को कैसे अटेम्प्ट करना है, तो वो चीज़ हम आपको बता दे रहे हैं, मतलब gate का पेपर आप कैसे अटेम्प्ट करेंगे, ठीक है। देखो मेरा जो तरीका होता है, है ना, मेरा जो तरीका है या था जब, है ना, मतलब जैसे एक एक ऐसा होता है ना कि जो एक आ, मतलब एक हर स्टूडेंट का है ना एक अलग अलग मेथड होता है तैयारी करने का, एक अलग अलग जो है ना तरीका होता है क्वेश्चन सॉल्व करने का, ठीक है। तो जो क्वेश्चन को जैसे आप, आपके पास सपोज करो gate का पूरा क्वेश्चन आ गया, 65 क्वेश्चन है ना, अब उसमें आप कैसे अटेम्प्ट करेंगे, है ना। तो ये अगर मेरे से पूछोगे कि सर आप बता दो कैसे करेंगे, है ना, तो मेरा एक लाइन का आंसर रहेगा वो ये कि आपका जैसा मन करे आप वैसे अटेम्प्ट करो, ठीक है, आपको जैसे मन करे आप वैसे अटेम्प्ट करो। लेकिन अगर आप मेरे से पूछोगे कि सर अगर आप रहते तो कैसे करते, तो हम आपको ये बता दें, अगर हम रहते ना तो वन टू सिक्सटी फाइव क्वेश्चन में वन गो में हम ये देखते पहले, मतलब वन गो में कि आराम से कौन सा क्वेश्चन सॉल्व हो रहा है, ठीक है, हमको जिसमें बार-बार कैलकुलेशन ना करना पड़े या फिर ऐसा ना हो कि हमको जो है ना सबकॉन्शियस, सबकॉन्शियस माइंड में कुछ है और उसको हमको, अ, अ, मतलब जो है ना उसको याद करने के लिए हमको बहुत टाइम उस पर जा रहा है या दो तीन बार हमको क्वेश्चन सॉल्व करना पड़ रहा है, तो उसको पहले अटेम्प्ट में हम छोड़ देते, पहले अटेम्प्ट में उसको हम नहीं करते, है ना। पहले अटेम्प्ट में हम क्या करते हैं, पहले अटेम्प्ट में मेरे से डायरेक्ट जो क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा उसको हम लोग करते हैं वन टू सिक्सटी फाइव में। इससे फायदा क्या होगा, देखो क्या होगा, इससे फायदा ये होगा कि आपको मान लो तीस नंबर का ही पहले अटेम्प्ट में बना या बीस पच्चीस नंबर का ही पहले अटेम्प्ट में बना, ठीक है, आप क्वेश्चन तो सारे देख चुके हैं, है ना, और वन गो में पच्चीस नंबर का मतलब पच्चीस क्वेश्चन आप सॉल्व कर चुके हैं, ठीक है, या ट्वेंटी फाइव मार्क्स का क्वेश्चन सॉल्व कर लिया, आप ये मान लीजिए बस, है ना, ट्वेंटी फाइव मार्क्स का क्वेश्चन आप सॉल्व कर लिया, एकदम ईजी तरीके से हम आपको बताते हैं, ठीक है, ट्वेंटी फाइव मार्क्स का क्वेश्चन सॉल्व कर लिया। फिर ये जो वन गो में बना एकदम आसानी से बना, ये तो परफेक्ट होगा, इसमें गलत होने का चांस तो नहीं है, तो पच्चीस नंबर हमारा सिक्योर हो गया, ठीक है। फिर उसके बाद फिर से पहले क्वेश्चन से जाएंगे, जो जो क्वेश्चन छूटा हुआ है ना, इसमें अगर थोड़ा टाइम टेकिंग वाला क्वेश्चन रहेगा, थोड़ा टाइम लेने वाला क्वेश्चन रहेगा ना, तो उसमें आप टाइम देंगे, क्योंकि वन गो में जो वन से सिक्सटी फाइव तक गए होंगे पहले बार में, तो वो क्वेश्चन आपसे बहुत जल्दी सॉल्व हो गया होगा, है ना, तो पच्चीस नंबर आपका सिक्योर हो गया। और दूसरी बार में अगर मान लो एक घंटा टाइम आप देते हैं रिवीजन में, तो दूसरे वन टू सिक्सटी फाइव में सेकेंड जो राउंड है उसमें आप एक घंटा टाइम देते हैं ना, तो एक घंटा टाइम देके आप जो है ना, हमको लगता है कि बीस पच्चीस नंबर फिर से कर ही लेंगे, है ना, तो पचास नंबर तो ऐसे ही आ गया है कि नहीं, आप समझ रहे हो मेरी बात, फिफ्टी मार्क्स तो ऐसे ही आ गया। और gate में कभी ऐसा नहीं है कि आपको नाइन्टी नंबर, नाइन्टी मार्क्स लाओगे ना तभी आपको पीएसयू मिलेगा या ऐसा करके कुछ नहीं, बिल्कुल भी नहीं है ना। gate में अगर आप सिक्सटी, सिक्सटी फाइव इतना अगर मार्क्स ले आए ना तो आपका फ्यूचर सिक्योर है, है ना, ये हम आपको पॉइंट बता रहे हैं, है ना। तो ये सब ट्रिक्स होता है पेपर को देने का, ठीक है, आप समझ रहे हो मेरी बात। और रही बात, अभी हम आपको कोई टेक्निकल चीज़ नहीं बताएंगे, ट्रिक्स, ठीक है, जैसे कि हम आपको सिग्नल सिस्टम सभी बताते हैं ना कि मान लो रेक्टेंगुलर है तो उसका फूरियर ट्रांसफॉर्म क्या होगा, है ना, या ट्रायंगुलर है तो उसका फूरियर ट्रांसफॉर्म क्या होगा, प्रिंसिपल ऑफ डुअलिटी, तो ये सब कुछ कुछ चीज़ है जिससे क्वेश्चन सब आने का चांस है, है कि नहीं। तो उन सब टेक्निकलिटी पे अभी हम नहीं जाएंगे, तो हम आपको बस यही सब चीज़ अभी बताने जा रहे थे, यही सब ट्रिक हम मानते हैं, है ना।
एग्जाम को देने के लिए tricks, ठीक है। तो पहला ट्रिक ये हो गया कि टेस्ट सीरीज के नंबर से आपको घबराना नहीं है, घबराना नहीं है बिल्कुल भी। जो भी अगर 40 मार्क्स का भी अगर आता होगा टेस्ट सीरीज में या 30 नंबर भी आता होगा ना, तो आप 50-55 नंबर तो ले आएंगे gate में, और इतना ही चाहिए होता है अच्छे, अ, रैंक के लिए, ठीक है। फिर उसके बाद एग्जाम को अटेम्प्ट कैसे करना है, तो वन टू सिक्सटी फाइव में वन गो में जितना क्वेश्चन सॉल्व हो पहले अटेम्प्ट में वो करेंगे, फिर सेकेंड अटेम्प्ट में 1 घंटा टाइम देंगे, फिर से हम लोग क्वेश्चन करेंगे, फिर ऐसे ऐसे करके हम लोग पूरा क्वेश्चन भी देख लिए और जितना मेरे से सॉल्व हो पाएगा वो एक्यूरेट भी होगा, उसमें मिस्टेक होने का चांस कम रहेगा। और जो तीसरा जो चीज़ है कि हम अपना बेस्ट देने की कोशिश करेंगे gate में, ठीक है। और अगर gate में बेस्ट देने की कोशिश की तो gate में बहुत अच्छा रैंक आ सकता है। और इन केस मान लो खुदा न खास्ता अगर नहीं अच्छा रैंक आया है ना, तो उसके अलावा क्योंकि आप तैयारी कर चुके हैं तो आपके, आपके लिए बहुत सारा ऑप्शन खुला हुआ है, आपको घबराने की बिल्कुल भी नीड नहीं है। तो बस हम आपको एक चीज़ बता दें लास्ट में, एकदम मस्त तरीके से आप लोग पेपर दीजिएगा, मस्त तरीके से दे-, दीजिएगा पेपर, और फिर लास्ट में ऑल the best, ठीक है, ऑल the best, एकदम मस्त रहना, खुश रहना, है ना, अपना 100% देना, जो होगा देखा जाएगा, ठीक है, दो होगा, जो होगा देखा जाएगा। तो खूब बढ़िया से देना पेपर, खुश रह के, ठीक है। तो thank you, मिलते हैं हम लोग, ठीक है, और इंजॉय करना है, ठीक है। Thank you so much.